हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे हम किसी भी report को ऑटोमेट कर सकते हैं। और report को ऑटोमेट करने के दो तरीके बताऊंगा, एक तो फार्मूला का यूज करके और दूसरा pivot table का यूज करके। अब जैसे कि आप एक report देख रहे हैं और इसका जो सोर्स डाटा है आपको यहाँ पे सोर्स डाटा ये मिल जाएगा। इसमें अगर मैं कुछ भी अपडेट करता हूँ तो ये यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट आपका ऑटोमेटिकली अपडेटेड हो जाता है। तो इसके जो ये जो एंट्रीज है मैं यहाँ पर वैल्यू पेस्ट करके रख लेता हूँ। अगर मैं वहाँ पर कुछ चेंजेस करता हूँ तो देखते हैं वहाँ पर कुछ चेंजेस होते हैं कि नहीं होते हैं। तो अभी देख सकते हैं इनमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। ऐसे ही नीचे pivot table का भी है, इसमें भी कोई आपको डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर हमने वैल्यू पेस्ट कर लिया है। अब यहाँ पर हम जाते हैं अपने सोर्स डाटा में। अब मैं यहाँ से कुछ एंट्रीज बीच से ही डिलीट कर देता हूँ। डिलीट कर दिया मैंने यहाँ पर। और अब हम जाते हैं अब report में, तो आप देखेंगे तो report में आपको यहाँ पर डिफरेंस देखने को मिल गया। तो पहले ये यहाँ पर टोटल आ रहा था, अब उसके बाद अपडेट करने के बाद ये टोटल आ रहा है। नीचे दोस्तों देखो देखोगे तो अब इसमें कोई भी चेंजेस नहीं हुए हैं। क्यों चेंजेस नहीं हुए? क्योंकि हमने इसको रिफ्रेश नहीं किया है। तो दोनों में थोड़ा सा यही डिफरेंस रहता है। अगर आप pivot table का यूज करके अपनी report को ऑटोमेटेड करते हैं तो आपको बार बार रिफ्रेश करना पड़ता है आफ्टर अपडेशन। तो देखें जैसे हमने इसको रिफ्रेश किया तब यहाँ पर आपको यह डिफरेंस देखने को मिल गया है। उसी तरह से अगर हम यहाँ पर कुछ ऐड करते हैं तो भी ये आपको डिफरेंस दिखा देगा। अभी जो यहाँ पर इसकी जो एंट्री है हम ये ले लेते हैं, यहाँ पर कॉपी कर लेते हैं, इसको पेस्ट कर लेते हैं। तो डिफरेंस आपका यहाँ से हट गया है। अब तो pivot table का भी ले लेते हैं वैल्यू। अब यहाँ पर हम कुछ और ऐड करते हैं, जैसे मान लो मैं एक कुछ एंट्रीज यहाँ पर आके पेस्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर कुछ चीज़ें और ऐड कर दी हैं, रो ऐड कर दिया है, यानी डाटा इंक्रीज हो गया है। तो यहाँ पर आपको डिफरेंस नहीं मिलेगा देखने को क्योंकि हमने रिफ्रेश नहीं किया। तो pivot table में आपको बार बार रिफ्रेश करना पड़ेगा, तो यहाँ पर डिफरेंस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर डिफरेंस देखने को मिल गया है, यानी कि ये और इंक्रीज हो गया है आपका टोटल। तो इसी report को हम कैसे करेंगे आइए जानते हैं। तो मैं एक फॉर्मेट ले लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक फॉर्मेट ले लिया जिस फॉर्मेट में हमें report बनानी थी, और ये हमने डाटा ले लिया है जो जिस डाटा के ऊपर हमें report बनानी है। तो इसके अंदर report को ऑटोमेट करने से पहले हमें एक और काम करना होगा। जो भी इसका रिसोर्स का जो डाटा है इसको हम टेबल में कन्वर्ट कर देंगे। तो आपको इस टेबल पे जाना है और डेटा पे जाना है और कंट्रोल टी प्रेस करना है। कंट्रोल टी मतलब क्रिएट अ टेबल। तो ये आपको मेक श्योर करना है कि इसने पूरी रेंज को सेलेक्ट किया है कि नहीं किया है। अगर नहीं किया है तो आप सेलेक्ट ऑल करके आप कंट्रोल टी प्रेस कर सकते हैं। और दूसरा, माई टेबल हैज़ हेडर्स पे टिक होना भी ज़रूरी है। इसे आप ओके प्रेस कर दीजिए। तो यहाँ पर एक टेबल क्रिएट हो गई है। इस टेबल का नाम क्या है वो आपको यहाँ से देखने को मिल जाएगा, यानी कि टेबल टू के नाम पे जैसे आप यहाँ पर नेम मैनेजर में जाओगे, सॉरी नेम बॉक्स में जाओगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। टेबल टू के नाम से इस टेबल का आ, नाम जो क्रिएट किया है बाय डिफ़ॉल्ट टेबल टू के नाम से क्रिएट हो जाता है। अब मैं कंट्रोल एफ थ्री प्रेस करता हूँ तो ये जितनी भी टेबल आपने क्रिएट की है उसकी लिस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। कहाँ पर? नेम मैनेजर के अंदर। कंट्रोल एफ थ्री प्रेस करने के बाद इसका मैं रीनेम करना चाहता हूँ, टेबल टू का रीनेम करता हूँ सोर्स डाटा के नाम से, ताकि हम इसको बाद में रिकॉल कर सकें या फिर आसानी से आइडेंटिफाई कर सकें। तो इसका मैंने सोर्स डाटा के नाम से इस टेबल का नाम मैंने रीनेम कर दिया है। अब यहाँ पर आपको टेबल टू नहीं, आपको सोर्स डाटा दिखेगा, जो कि रेंज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसमें अगर हम कुछ भी रेंज ऐड करते हैं या फिर माइनस करते हैं तो वो अपने हिसाब से रेंज को एडजस्ट कर देता है। इसकी यही खासियत है। जैसे मैं ऐसे मैंने report को माइनस कर दिया तो अब यहाँ पर अगर आप जाएँगे देखेंगे तो रेंज जब जैसे सेलेक्ट करेगा तो नीचे देखेंगे तो आपको इसने रेंज जो लिया है अपने आप ही रिड्यूस कर दिया है। दोबारा अगर इसमें हम कुछ ऐड भी करेंगे तो भी ये रेंज जो अपने आप ही नीचे रेंज भी इसकी बढ़ा देगा। अब देखिए यहाँ पर जैसे मैं ऐसे करूँगा तो नीचे आप जाके देखेंगे तो आपको यहाँ पर रेंज भी बढ़ी हुई देख जाएगी। तो देखा यहाँ पर इसने रेंज भी अपने आप घटा देता है, बढ़ा देता है। तो इसी का हम फ़ायदा उठाएंगे, इसी का हम यूज करेंगे फार्मूला में भी और pivot table में। अब इसके ऊपर अगर आप pivot table लगाते हैं और रिफ्रेश करते हैं तो इसके हिसाब से डाटा आपका pivot table में रिफ्लेक्ट करता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम सीखेंगे फार्मूला को लगाना। अब टेबल लगाने के ना दो फ़ायदे हैं। एक तो आपकी जो रेंज है ऑटोमेटेड हो जाती है, डायनेमिक रेंज हो जाती है। दूसरा आप यहाँ फार्मूला में इसकी जो सोर्सेस है, इसके हेडर्स और टेबल्स के जो नेम है वो आप यहाँ पर रिकॉल कर सकते हैं। फार्मूला लगाने में बहुत आसान होता है। तब जैसे कि यहाँ पर हमें फार्मूला लगाना है, SUMIFS का फार्मूला लगाना है, तो यहाँ पे मैं SUMIFS का फार्मूला लगाता हूँ। अब हमसे मांग रहा है सम रेंज। सम रेंज हमें किसकी चाहिए? सेल्स की चाहिए। तो सेल्स का जो कॉलम है वो किस में है? टेबल में, सोर्स डाटा में। तो एस आर सी प्रेस किया मैंने, जो कि ये सोर्स डाटा टेबल का नाम है। फिर मैं यहाँ पे बड़ी ब्रैकेट लगाता हूँ। बड़े ब्रैकेट लगाने के बाद आप देखोगे उसके जितने भी हेडर है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप सेल्स पे क्लिक कीजिए, टैप कीजिए या डबल क्लिक कर सकते हैं और इसको क्लोज कर दीजिए, कोमा लगाइए। तो देखा इस रेंज को आपको सेलेक्ट करने के लिए उस वाली टेबल पे या फिर उस वाली शीट पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, यहाँ से आप इसे रिकॉल कर सकते हैं। अब क्राइटेरिया रेंज पूछ रहा है तो क्राइटेरिया रेंज हमें पहले स्टेट ले लेते हैं। तो स्टेट डालने के लिए पहले आपको टेबल का नाम देना होगा, फिर बड़ी ब्रैकेट देना होगा। जैसे ही आप बड़े ब्रैकेट ओपन बड़ी ब्रैकेट लगाते हैं तो इसके हेडर यहाँ पर आपको देखने मिल जाएगा स्टेट। डबल क्लिक कीजिए, बड़ी ब्रैकेट मैंने क्लोज कर दिया, कोमा। अब स्टेट हमें लेना है तो फर्स्ट वाले कॉलम पे इस वाले सेल में मैंने पूरा स्टेट का नेम लिखा हुआ है। अब इस फार्मूला को अगर मैं कॉलम ई में कॉपी करूँ तो इसका जो कॉलम बी है वो सी ना हो जाए, इसलिए हम कॉलम को लॉक करेंगे। One time F four press किया, सेकंड टाइम और थर्ड टाइम प्रेस करोगे तो सिर्फ कॉलम आपका लॉक हो जाता है। यहाँ पर मैं कोमा लगाता हूँ। अब दूसरा क्राइटेरिया यहाँ पर क्या है, जॉब क्ला, क्ला, क्लासिफिकेशन। तो जॉब क्लासिफिकेशन कहाँ है, सोर्स डाटा के टेबल में मैंने एस आर सी प्रेस किया, टैप किया, बड़ी ब्रैकेट लगाऊंगा, ओपन बड़ी ब्रैकेट, एंड then आपका जॉब क्लासिफिकेशन ये आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इस पर आप डबल क्लिक कीजिए, क्लोज कीजिए, कोमा लगाइए और यहाँ पर भी इसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो इस वाले सेल में हमारी जॉब क्लासिफिकेशंस है, इसको भी हम नहीं चाहते इसकी रो तो मूव हो लेकिन कॉलम मूव ना हो अगर हम इसको नेक्स्ट कॉलम में कॉपी करते हैं इस वाले फार्मूला को। तो इसलिए मैं यहाँ पे F four three time press करूँगा, वन टू थ्री कोमा। अब थर्ड कंडीशन क्या है कि मेल फीमेल का डाटा चाहिए, तो उसके लिए फिर दोबारा आप एस सोर्स डाटा टाइप करेंगे। यहाँ पर मैं बड़ी ब्रैकेट लगाता हूँ और जेंडर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर जेंडर पर आके आप टैब भी कर सकते हैं या डबल क्लिक भी कर सकते हैं। मैंने ब्रैकेट क्लोज कर दिया, कोमा लगाया। कोमा लगाने के बाद अब मैं फीमेल वाला ले लेता हूँ। अब यहाँ पर क्या है ना कि अगर मैं नीचे दूसरी रो में इस फार्मूला को कॉपी करूँ तो इसकी जो रो है ना वो चेंज ना हो, कॉलम तो चेंज हो क्योंकि मेल का फीमेल, फीमेल का फीमेल हो, लेकिन रो चेंज ना हो। तो रो को हम क्या करते हैं, फ्रीज करेंगे, वन टाइम प्रेस करेंगे, फिर टू टाइम प्रेस करेंगे तो आपका जो ये डॉलर साइन रो से पहले लग जाता है। तो F4 या फिर आप मैनुअल भी अपडेट डॉलर साइन लगा सकते हैं। उसके बाद आ, उसके बाद हम कर देते हैं ब्रैकेट क्लोज, क्योंकि सम के लिए हमने तीन कंडीशन लगाई, एक तो स्टेट, जॉब क्लासिफिकेशन और तीसरा जेंडर। तो तीनों के हिसाब से, कंडीशन के हिसाब से यहाँ पर सम होकर आ जाएगा। तो देखा यहाँ पर सम होकर आ गया। अब इस फार्मूला को हम कॉपी करेंगे तो बिल्कुल परफेक्ट आपका यहाँ पर आ जाएगा। मैं अगर इसको F2 से प्रेस करके देखना चाहता हूँ तो इसने ठीक लिया है, ब्लू कलर, मेल और स्टेट को भी इसने बिल्कुल सही लिया है। अगर इसी फार्मूला को नीचे मैं कॉपी करता हूँ, दोबारा यहाँ पे चेक करता हूँ तो मेल को लिया है, इसने इसको भी चेंज किया है, स्टेट को भी चेंज किया है, तो ये बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है। तो इसी को हम नीचे तक कॉपी कर लेते हैं, इसलिए हमने यहाँ पर रो और कॉलम को फ्रीज किया था। इसके फॉर्मेटिंग थोड़ी सी चेंज होगी तो मैं कंट्रोल जेड करता हूँ। अब दोस्तों देखो एक चीज़ और बताता हूँ, हमें सिर्फ फार्मूला कॉपी करना है तो मैं नीचे तक कॉपी करने के बाद कंट्रोल सी किया मैंने, उसके बाद नीचे तक मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब कंट्रोल ऑल्ट वी प्रेस कीजिए और यहाँ पर आपको सिर्फ फार्मूला कॉपी करना है तो फार्मूला पे टिक कीजिए और ओके प्रेस कर दीजिए। तो इससे क्या होगा, उसकी जो फॉर्मेटिंग है वो आपकी पेस्ट नहीं होगी, सिर्फ फार्मूला कॉपी होगा। तो इस ट्रिक से आप इस तरह का फार्मूला कॉपी कर सकते हैं।
तो अब यहाँ पर हम टोटल ले लेते हैं, सम ले लेते हैं इन दोनों का, यानी दोनों मेल फीमेल का मिलाकर। इसी तरह से अब देखो दोबारा हम यहाँ पर फार्मूला कॉपी करेंगे, control F, control alt V and then F से फार्मूला सेलेक्ट हो गया, ओके प्रेस कर दीजिए। तो यहाँ पे फार्मूला सेलेक्ट हो गया। यहाँ पर भी हम सम का इस्तेमाल करेंगे, हमें यहाँ पर सम चाहिए इन तीनों का, यानी कि हमें स्टेट का सम चाहिए, तो इसको आप मैनुअली यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पर आपको फार्मूला कॉपी करना है, तो यहाँ पे फार्मूला कॉपी हो गया, फैंटास्टिक। इन दोनों पे भी हमें फार्मूला कॉपी करना है, तो हम इस तरह से फार्मूला भी कॉपी कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल परफेक्ट काम कर रहा है। अब नीचे हम इनका टोटल ले लेते हैं, ग्रैंड टोटल जिसको आप कह सकते हैं, total female, total male and total overall कितनी सेल्स हुई है। तो यहाँ पर स्टेट वाइज भी आपको दिख जाएगा कि बिहार में टोटल सेल्स इतनी हुई है, मेल ने इतना किया, फीमेल फीमेल ने इतना किया है। और जॉब क्वालिफिकेशन के हिसाब से भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि इतना किया है ब्लू कॉलर ने, अदर ने इतना, उसी में से ये सारे डिफरेंसेस आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो ये हमने अपनी report को ऑटोमेटेड करने के लिए फॉर्मूले पुट कर दिए। फार्मूला भी हमने बहुत ही आसान और इजी तरीके से लगा लिया अगर हम अपने सोर्स डाटा को टेबल में कन्वर्ट कर देते हैं। अब हम बात करते हैं इसके pivot Table लगाने के लिए। तो pivot Table जैसे आप सिंपल लगाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से सिंपल pivot Table खींच लीजिए। तो मैं यहाँ पे ऑल्ट एंड बी टी यानी कि तो ये देखेंगे तो ऑल्ट एंड बी टी मैंने किया, ये आ गया। हमें न्यू शीट पे नहीं चाहिए, हमें एग्जिस्टिंग शीट पे चाहिए। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, मैं report पे जाता हूँ और मैं थोड़ा सा नीचे इसको यहाँ पर प्लेस कर देता हूँ। तो report को मैंने यहाँ पे प्लेस कर दिया। पहले हमें चाहिए स्टेट, तो मैंने यहाँ पे स्टेट ले लेता हूँ। उसके बाद हमें चाहिए जॉब क्लासिफिकेशन, तभी इसको हम रो में ही लेते हैं, ठीक है। उसके बाद हमको यहाँ पर चाहिए जेंडर, जेंडर हमको चाहिए कॉलम में, तो जहाँ कॉलम में हमने इसको ले लिया। और सेल्स चाहिए हमें वैल्यू में, तो सेल्स को हमने यहाँ पे ले लिया। और ध्यान रखें कि इसको इसने सम को सम का ही लिया हुआ है, नहीं लिया हुआ है, ठीक है। तो ये आ, आपकी आ, जो आ गया है यहाँ पर टोटलिंग इस तरह से, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं male female and grand total यहाँ पर सात सत्तावन इक्यासी सात सौ तिरासी, सत्तावन इक्यासी सात सौ तिरासी, ठीक है। तो ये इसने हम इसको उसमें कन्वर्ट कर देते हैं, राउंड ऑफ कर देते हैं यहाँ से, ठीक है। तो अब ये आपका आ गया। इसको थोड़ा सा और आप बेहतर तरीके से डिजाइन में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो यहाँ से आप कर सकते हैं। इन द टैबल फॉर्म में लेना चाहते हैं इसको टैबल फॉर्म में ले सकते हैं इस तरह से। तो यहाँ पर बिहार, बिहार का टोटल आ गया और ये जॉब क्लासिफिकेशन भी आ गया। इसको हम थोड़ा सा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बिहार का टोटल आ रहा है यहाँ पर इस तरह से, ठीक है। तो इसको आप अपने हिसाब से और भी बहुत सारे डिजाइन्स हैं जो अपने हिसाब से जिस तरह से इसको आप करना चाहते हैं कर सकते हैं। जैसे इसका टोटल नहीं चाहिए तो आप डोंट सेव टोटल कर सकते हैं। तो इस तरह से ये आपका बन के आ जाएगा। तो अब यहाँ पर अगर आउटलाइन देना चाहते हैं तो ये आउटलाइन दे के इस तरह से भी report बना सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे pivot table में आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो अभी फ़िलहाल हम ये वाला लेते हैं जो कि हमने पहले लिया था, जिससे हमें बिहार का टोटल भी मिल जाता है, मेल फीमेल का भी मिल जाता है, इनका टोटल भी मिल जाता है, ठीक है। तो ये आपका आ गया टोटल बिहार का टोटल, यानी कि इतना। तो ये बिहार का टोटल आपको यहाँ पर मैच करेगा। ये बीस सात सौ इक्कीस है यहाँ पर, बीस सात सौ इक्कीस यहाँ पर है न्यू दिल्ली का। तो इस तरह से आप अपनी report को ऑटोमेटेड कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं कुछ भी ऐड करता हूँ या रिमूव करता हूँ तो ये आपको यहाँ पर रिफ्लेक्ट करेगा। तो यहाँ पर मैं करता हूँ कंट्रोल सी और वैल्यू पेस्ट कर लेता हूँ यहाँ पर मैं, ठीक है। अब report में हम पहले तो हम कुछ एंट्री क्या करते हैं, डिलीट कर देते हैं, माइनस कर दिया हमने। अब report में आएंगे तो यहाँ पर आपको डिफरेंट देखने को मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इन दोनों वाले में थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिला है क्योंकि हमने तीन एंट्री डिलीट किया था, ठीक है। कंट्रोल जेड करते हैं तो ये दोबारा आ गया, ठीक है। यहाँ पे आपको सेम सेम देखने को मिल गया। अब हम क्या करते हैं, कुछ ऐड करते हैं। मान लो यही एंट्री हम यहाँ पर कुछ ऐड कर देते हैं, यहाँ पर लाकर बिल्कुल उसके पास में आपको पेस्ट करना है, कंट्रोल we, ताकि इसकी रेंज को अपने आप ले सके, ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पर पेस्ट किया तो इसने रेंज को अपने बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर ले लिया है। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो इसका जो इंक्रीमेंट था ये बढ़ गया है, इनका इनका बढ़ गया है, इनका डिफरेंट आ रहा है ना। तो उसी तरह से यहाँ पर आपका भी बढ़ जाएगा। अभी देखें तो इसका जो एंट्रीज है ये है, ठीक है। यहाँ पर आपको pivot table में थोड़ा सा रिफ़्रेश करना पड़ेगा। रिफ़्रेश जैसे आप करोगे तो ये आपको यहाँ पर डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। तो इसमें अब दोनों में डिफरेंस दिख रहा है ना आपको, यहाँ पर ये थोड़ा डिफरेंट नहीं है क्योंकि इसके चेंजेस नहीं हुए, इन दोनों में चेंजेस हुए हैं जो कि हमने एंट्रीज किए थे। तो इस तरह से दोस्तों आप अपनी report को ऑटोमेटेड कर सकते हैं, फार्मूले के थ्रू भी कर सकते हैं और pivot table के थ्रू कर सकते हैं। तो देखा टेबल को क्रिएट करने का क्या फ़ायदा है, कितना इजी तरीके से अपनी report को आ, वो कर सकते हैं, अपनी report को ऑटोमेटेड कर सकते हैं। दोस्तों इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि अगर मैं कोई नई वीडियो डालता हूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाएगी। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा अगर आपने इसमें कुछ नया सीखा है तो। मिलते हैं ऐसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।